हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो प्रीवियस ईयर पेपर्स जो होते हैं हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर से हम लोगों को आइडिया लगता है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, कैसे क्वेश्चन नहीं आ सकते हैं। तो अभी हम कुछ एक दो क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलिए, सो पहला क्वेश्चन जो है हम डिस्क्राइब कर लेते हैं। इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि फ्रेडरिक ग्रिफिथ का, ठीक है, जो हम लोग ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल पढ़ते हैं, तो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल के ऊपर यहाँ पे हमें क्वेश्चन आ रखा है, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल। एंड ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का, और एग्जाम में ये पूछा भी जाता है। अच्छा, कितने मार्क्स में आ रखा है, देखो कितना इंपॉर्टेंट है, फाइव मार्क्स में आ रखा है। ठीक है, और फाइव मार्क्स में इन्होंने दोनों चीजें पूछ रखी है कि कौन-कौन से स्टेप्स थे ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट में, दूसरा उसका केमिकल नेचर जो था वो कैसे स्टैब्लिश हुआ था, या कह सकते हैं केमिकल नेचर जो है, ठीक है, किसने आइडेंटिफाई किया था। तो बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन भी पूछा गया है, बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन भी जो है वो भी पूछा गया है फाइव मार्क्स के अंदर। ठीक है, चलो जी, अब हम इसको जरा डिस्कस कर लेते हैं और अच्छे तरीके से इसको पढ़ लेते हैं। ठीक है, चलिए, ओके, सो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल क्या था या ग्रिफिथ ने क्या किया था? ग्रिफिथ ने बेसिकली एक स्ट्रेन लिया था, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का स्ट्रेन लिया था, एक था एस स्ट्रेन, ओके, और एक था R strain. So S strain जो था वो हमारा स्मूथ स्ट्रेन था, ये स्मूथ स्ट्रेन था, एंड ये जो स्मूथ स्ट्रेन था इसके ऊपर बेसिकली पॉलीसैकेराइड की कवरिंग थी, एक पॉलीसैकेराइड की प्रोटेक्टिव लेयर थी, पॉलीसैकेराइड की प्रोटेक्टिव लेयर थी, इसी वजह से इसकी कॉलोनीज जो थी काफी स्मूथ दिखती थी। एंड ये इन्फेक्शियस स्ट्रेन था, यानी कि डिसीज कॉज करता है, निमोनिया कॉज करता है, और we can say virulent strain है, वर्लुएंट क्या है, ये स्ट्रेन है। ठीक है, एक स्ट्रेन तो ये लिया था। दूसरा स्ट्रेन उन्होंने लिया था आर स्ट्रेन, जो कि है हमारा, अ, रफ स्ट्रेन। ठीक है, इसके ऊपर कोई भी पॉलीसैकेराइड की लेयर नहीं थी, कोई भी प्रोटेक्शन नहीं थी, तो ये हमारा नॉन वर्लुएंट, नॉन वर्लुएंट स्ट्रेन था। ठीक है, नॉन वर्लुएंट स्ट्रेन था। अब ग्रिफिथ ने क्या करा, इफ ग्रिफिथ ने क्या करा, सबसे पहले उन्होंने एक माउस लिया और उस माउस के अंदर सबसे पहले डाला क्या, एस स्ट्रेन। तो जब एस स्ट्रेन डाला तो जाहिर सी बात है कि एस स्ट्रेन माउस के अंदर जब इंजेक्ट किया तो एस स्ट्रेन वर्लुएंट था और माउस की हो गई यहाँ पे डेथ।
ठीक है, जो कि होनी भी थी, अगर विरुलेंट स्ट्रेन है तो डेथ तो होनी थी। फिर उन्होंने आर स्ट्रेन लिया, ठीक है, अब आर स्ट्रेन जो है उसको उन्होंने माउस में डाला। अब आर स्ट्रेन जो था, ठीक है, वो नॉन विरुलेंट था, तो जो माउस था हमारा वो सर्वाइव कर गया, वो सर्वाइव कर गया। अब उन्होंने एस स्ट्रेन को हीट किल्ड किया, इन्होंने एस स्ट्रेन को हीट किल्ड किया और फिर इसको डाला माउस के अंदर, ठीक है, इसको डाला माउस के अंदर और माउस जो था हमारा वो सर्वाइव कर गया, जो कि बहुत ही ऑब्वियस था क्योंकि हीट करके किल कर दिया बैक्टीरिया को तो उसका कोई भी इंफेक्शन नहीं होगा। अब हमारे जो ग्रिफिथ थे उन्होंने हीट किल्ड प्लस में आर स्ट्रेन को, आर स्ट्रेन को किसमें डाला, माउस में डाला, ठीक है। अब देखो कायदे से देखो होना क्या चाहिए था, ना तो हमारा मतलब आर स्ट्रेन इन्फेक्शियस है, ना ही हमारा हीट किल्ड भी इन्फेक्शियस है, दोनों केस में माउस हमारा सर्वाइव कर रहा है, तो इस केस में भी माउस को सर्वाइव करना चाहिए था, बट ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पे हो गई माउस की डेथ, ठीक है, यहाँ पे हो गई माउस की डेथ। तो समहाउ हमारे जो ग्रिफिथ जो थे उन्होंने बोला कि भाई देखो कुछ तो ऐसा, उनको भी नहीं पता था क्या, बट कुछ तो ऐसा हीट किल्ड में से आर स्ट्रेन में गया है, ठीक है, समथिंग, समथिंग उन्होंने बोल दिया कि समथिंग कहां से, from heat killed, from heat killed S strain bacteria, S strain या हीट किल्ड एस स्ट्रेन से समथिंग एंटर्ड किसके अंदर, एंटर्ड इन किसके अंदर, आर स्ट्रेन के अंदर, और उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया, और उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया किसके अंदर, ट्रांसफॉर्म कर दिया किसके अंदर, एस स्ट्रेन के अंदर। अच्छा, एस स्ट्रेन के अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया, कैसे पता लगा? क्योंकि जब इस माउस की डेथ हुई तो इसकी बॉडी से हम लोगों को एस स्ट्रेन्स मिले थे, एस स्ट्रेन्स मिले थे, ठीक है, इसकी बॉडी से हम लोगों को एस स्ट्रेन्स मिले थे। तो उन्होंने बोला समथिंग जो था हीट किल्ड से गया आर स्ट्रेन के अंदर and that transformed R strain into S strain bacteria. That something was called transforming principle. उस समथिंग को ही क्या बोला गया, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल बोला गया। ग्रिफिथ इस ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल के बारे में पता नहीं कर पाए थे कि ये डीएनए है, आरएनए है या प्रोटीन है। ये पता करा था किसने, हमारे तीन साइंटिस्ट थे, ओसवाल्ड, ठीक है, मैक्लियोड और मैककार्टी, मतलब कह सकते हैं ओसवाल्ड, मैक्लियोड और एवरी, ठीक है, तीन साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसको डिस्कवर किया था एंड उन्होंने बताया कि भाई ये जो हमारा ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल जो है हमारा वो क्या है, वो है डीएनए, ठीक है, वो क्या है, डीएनए है।
कैसे बताया था उसके बारे में ज़रा पता कर लेते हैं। इन्होंने सिंपली जो <clears throat> ये जो हमारा हीट किल्ड था, ठीक है, हीट किल्ड और एस स्ट्रेन वाला जो सैंपल था, ठीक है, असल में इन्होंने करा क्या ना कि जैसे हम लोग हीट किल्ड को आर स्ट्रेन में डाल रहे हैं, ठीक है, तो उन्होंने हीट किल्ड को ना तीन टेस्ट ट्यूब्स में डिवाइड कर लिया। मान लो ये हीट किल्ड है, ठीक है, इसको तीन टेस्ट ट्यूब्स में, इनको तीन टेस्ट ट्यूब्स में डिवाइड कर लिया। एक टेस्ट ट्यूब जो थी उसके अंदर इन्होंने डाल दिया क्या, डीएनएस एंजाइम, डीएनएस एंजाइम, जिसने क्या करा, डीएनएस एंजाइम क्या करेगी, वो डिस्ट्रॉय करेगी डीएनए को, वो डिस्ट्रॉय कर देगी डीएनए को। तो उसमें क्या बचा, इसमें बचा प्रोटीन और आरएनए। एक टेस्ट ट्यूब के अंदर उन्होंने आरएनएस को डाल दिया, आरएनएस एंजाइम, तो आरएनए डिस्ट्रॉय हो गया, बचा क्या, प्रोटीन और डीएनए। और एक टेस्ट ट्यूब के अंदर उन्होंने डाल दिया किसको, प्रोटीनेस एंजाइम को, प्रोटीनेस एंजाइम को, तो बचा क्या हमारा, डीएनए और आरएनए, ठीक है। अब इन्होंने इस स्ट्रेन को डाला या इस स्ट्रेन को मिक्स किया किसके साथ, इन तीनों स्ट्रेन्स को एक एक करके मिक्स किया किसके साथ, आर स्ट्रेन के साथ, आर स्ट्रेन के साथ। तो पहले वाले में देखा तो आर स्ट्रेन का कन्वर्जन नहीं हुआ, दूसरे वाले में देखा तो आर स्ट्रेन, जब दूसरा वाला डाला तो आर स्ट्रेन का कन्वर्जन हो गया, जब तीसरा वाला डाला तो फिर से देखा कि आर स्ट्रेन का कन्वर्जन हो गया, ठीक है। तो यहां से देखो पता लगा कि हमने तीसरी वाली टेस्ट ट्यूब में प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करा था, लेकिन फिर भी हमारा आर स्ट्रेन जो है वो एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया, आर स्ट्रेन जो है हमारा एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। दूसरे वाले में हम लोगों ने आरएनए को डिस्ट्रॉय करा था तो भी हम लोगों ने देखा कि आर स्ट्रेन जो है हमारा एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया। इस वाले केस में, तीसरे वाले केस में हम लोगों ने डीएनए डिस्ट्रॉय करा था तो उस केस में आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में कन्वर्ट नहीं हुआ था। तो समहाउ ही कंक्लूडेड कि भैया देखो हमारा ना ये जो डीएनए है वही है जेनेटिक मटेरियल, या जो डीएनए जो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल हमारा वही है डीएनए। सो हीट किल्ड जो एस स्ट्रेन है उसका डीएनए एंटर करता है किसमें, लाइव आर स्ट्रेन्स में, और उसको कन्वर्ट करता है एस स्ट्रेन्स में। तो ऐसे इसका बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन किया गया, ठीक है। कुछ और क्वेश्चंस भी देख लेते हैं, आपको कुछ और क्वेश्चंस भी बता देते हैं। एंड जाहिर सी बात है कि आप लोगों को ये क्वेश्चंस सॉल्व करने के लिए एक अच्छी सी बुक चाहिए, ठीक है। सो ओसवाल की ये बुक है, इसके अंदर solved sample, solved last year papers हैं दस साल के। सो आप इसको अपनी स्टडीज के अंदर यूज कर सकते हैं और सारे सब्जेक्ट्स के हैं, पीसीबी के हैं, ठीक है। इसके अंदर इंग्लिश भी है, फिजिकल एजुकेशन भी है। तो अगर आप पीसीबी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके सारे के सारे सब्जेक्ट्स कवर हो रहे हैं। कुछ और क्वेश्चंस के मैं एग्जांपल्स दे देता हूं कि भाई कौन-कौन से क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम में हमसे पूछे गए हैं या आए हैं एग्जाम में, और देख लेते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोगों से पूछा गया है क्या, पिरामिड्स के बारे में, ठीक है, ग्रोथ पिरामिड्स के बारे में पूछा गया है। एक मिनट रुको, कोई अच्छा सा क्वेश्चन बता देते हैं, हालांकि सारे क्वेश्चन ही अच्छे हैं, ठीक है। आप लोगों को यहाँ पे बोला गया है क्या, with the help of, with the help of of one example, एक एग्जाम्पल की हेल्प से आप लोगों को, आप लोगों को एक्सप्लेन करना है फिनोमिना ऑफ किसका, codominance, codominance and multiple allelism, multiple allelism, ठीक है। सो ये क्वेश्चन भी काफी इंटरेस्टिंग सा है। अब कोडोमिनेंस अगर आप लोगों को एक्सप्लेन करना है तो आप लोग मिराबिलिस जलापा वाला जो एग्जाम्पल है उसकी हेल्प से एक्सप्लेन कर सकते हैं, या बल्कि मैं तो कह रहा हूं कि कोडोमिनेंस और मल्टीपल एलीलिज्म एक ही एग्जाम्पल से सॉल्व हो जाएगा। मल्टीपल एलीलिज्म क्या होता है, जब मतलब दो से ज्यादा जीन्स कह सकते हैं अलील्स जो होती हैं वो किसी एक पर्टिकुलर करेक्टर को कंट्रोल करें। जो हमारा ब्लड ग्रुप होता है it is controlled by I A, I B और स्मॉल आई, तो यहाँ पे तीन अलील्स रिस्पॉन्सिबल है, तो मल्टीपल एलीलिज्म का केस हो गया। आप ये बता सकते हैं कि यहाँ पे आई ए और आई बी जो होती हैं ये कोडोमिनेंट होती हैं, तो यहाँ पे ये भी पता लग रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ रखा है दो मार्क्स का, लेकिन क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, कभी-कभी हमारे इन्हीं क्वेश्चंस पे मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। एस्कैरियासिस के बारे में पूछ रखा है, एस्कैरियासिस के बारे में पूछ रखा है यहाँ पे हमसे इस क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन में, ठीक है। कैसे हेल्दी पर्सन जो है वो इस इन्फेक्शन को एक्वायर करता है, ठीक है, कैसे हेल्दी पर्सन जो है वो इन्फेक्शन को एक्वायर करता है। So you need such questions जो आप लोगों को मतलब अच्छा मतलब कंटेंट दें या अच्छे प्रिपरेशन करवाएं। जैसे कि एक पांच नंबर का और क्वेश्चन है, काफी अगेन माइक्रोब्स का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हम लोगों से बोला है एक्सप्लेन सीवेज ट्रीटमेंट प्रोसेस। तो सीवेज ट्रीटमेंट प्रोसेस जो है आप लोगों को पूरा आना चाहिए। माइक्रोब्स के अंदर एक इकलौता ऐसा टॉपिक है जो काफी इंपॉर्टेंट है, तो फाइव मार्क्स का है। यहाँ पे आप लोग प्राइमरी ट्रीटमेंट या फिजिकल ट्रीटमेंट, फिर केमिकल ट्रीटमेंट वगैरह बताएंगे। यहाँ पे आप बीओडी जैसी चीजों के बारे में मेंशन करेंगे। सो, आप लोगों को पता होना चाहिए कि एग्जाम में क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। तो ये सारे के सारे पेपर्स जो हैं सॉल्व्ड हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छी मतलब चीज़ें होती हैं। ओसवाल के बुक्स जो होती हैं, सैम्पल पेपर्स कह लो चाहे प्रीवियस ईयर पेपर्स कह लीजिए आप, काफ़ी रिलायबल भी होते हैं, ठीक है। इनमें गलतियां नहीं होती हैं। बाकी जो सैम्पल पेपर्स होते हैं काफ़ी उनके अंदर एरर्स होते हैं, मिस्टेक्स होती हैं। यहाँ पे काफ़ी मार्किंग स्कीम के बेसिस पे आंसर्स आप लोगों को दिए होते हैं। So if you are interested you can buy this book, description में लिंक है, आप वहां पे लिंक पे क्लिक करके इस बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। So best of luck for exams and thank you so much.